बच्चों आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन में, एग्जाम्पल नंबर 17, ठीक है। इसको देखो क्या है, यहाँ पे क्या बोला है, गिवन थ्री आइडेंटिकल बॉक्सेस, तीन आइडेंटिकल बॉक्स है, 1 2 एंड 3, ठीक है। Each box contain 2 coins, हर एक बॉक्स में क्या है, दो कॉइन्स है। In box one, box one contain, box one क्या बोला, in box one both coins are gold coin, box one में दो गोल्ड कॉइन है। क्या बोला है कि तीन बॉक्सेस है, तीनों बॉक्सेस में दो कॉइन्स हैं। बॉक्स वन में जो दो कॉइन्स है दोनों गोल्ड कॉइन्स हैं। बॉक्स टू में जो है, ये जो हमारा बॉक्स टू है, both are silver coin, box two में दोनों में सिल्वर कॉइन है। एंड द बॉक्स थ्री, ये जो बॉक्स थ्री है, there is one gold and one silver coin. A person choose a box at random, एक पर्सन ने क्या किया, तीन बॉक्स में से कोई भी एक बॉक्स चूज कर लिया and take out a coin, और एक कॉइन निकाल लिया। If the coin is gold, अगर कॉइन गोल्ड है, what is the probability that the other coin in the box is also a gold. अगर क्या बोल रहा है कि अगर एक कॉइन गोल्ड मिला तो बताओ क्या प्रोबेबिलिटी है कि दूसरा कॉइन भी गोल्ड होगा। एक बार मैं फिर से क्वेश्चन समझा रहा हूँ। क्वेश्चन में क्या बोला है कि तीन बॉक्सेस हैं, तीनों बॉक्सेस में दो दो कॉइन है। फर्स्ट जो बॉक्स है उसमें दो गोल्ड कॉइन है, सेकेंड बॉक्स में दो सिल्वर कॉइन है, थर्ड बॉक्स में एक गोल्ड कॉइन है, एक सिल्वर कॉइन है। अब क्या कर रहा है कि एक पर्सन तीन बॉक्स में से कोई भी एक बॉक्स चूज कर लिया, उससे एक कॉइन निकाला। Choose a box at random and take out a coin, एक कॉइन निकाला। If the coin is gold, अगर कॉइन गोल्ड है तो पूछ रहा है कि what is the probability that the other coin in the box is also gold. अगर पहला कॉइन गोल्ड निकला तो बताओ क्या प्रोबेबिलिटी है कि दूसरा कॉइन भी गोल्ड होगा। सिंपल सा क्या बोल रहा है कि अगर एक गोल्ड निकल गया तो किस दूसरा कॉइन भी गोल्ड होगा। इसका मतलब कि वो जो पहला कॉइन गोल्ड निकला वो किस बॉक्स से निकला होगा। सिंपल सी बात है, बॉक्स वन से निकला होगा। अगर बॉक्स टू से तो निकला ही नहीं होगा because इसमें दोनों में सिल्वर कॉइन है। बॉक्स थ्री में एक गोल्ड है एक सिल्वर, अगर एक गोल्ड निकल गया तो दूसरा तो सिल्वर है, तो दूसरा तो गोल्ड निकल ही नहीं सकता है। इसका मतलब है कि ये पूछ रहा है कि अगर तीनों बॉक्सेस में से एक बॉक्स हमने चूज कर लिया, उससे एक गोल्ड कॉइन निकल गया, तो बताओ कि वो किस बॉक्स से गोल्ड कॉइन निकला है। मतलब किस बॉक्स से नहीं, मतलब ये है कि दूसरे गोल्ड कॉइन के निकलने की क्या प्रोबेबिलिटी है। इसको तुम ऐसे भी बोल सकते हो कि एक गोल्ड कॉइन निकल गया तो वो बॉक्स वन से निकला होगा, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है। क्या बोला है कि एक कॉइन निकाला और वो गोल्ड मिल गया, तो बताओ कि दूसरे क्या बोला है, if a coin is gold, अगर कॉइन गोल्ड है, what is the probability that the other coin in the box is also gold. तो बताओ क्या प्रोबेबिलिटी है कि जो दूसरा कॉइन होगा बॉक्स में वो भी गोल्ड होगा। इसका ये मतलब है कि ये बताओ कि जो पहले हमने क्या कर लिया, गोल्ड एक कॉइन निकाल लिया, तो वो गोल्ड कॉइन बॉक्स वन से निकला होगा, इसकी प्रोबेबिलिटी पूछ रहा है। ठीक है, अब देखो क्या है। अच्छा, इससे भी पहले क्या है कि सबसे पहले हम लोग इवेंट क्या मानेंगे, जैसे ई वन ई जो पार्टीशन करते हैं ना सैंपल स्पेस का, वो इवेंट्स क्या होगा। तो हमें ऐसे इवेंट्स लेना है, हमें ऐसे इवेंट्स लेना है जिसका इंटरसेक्शन फाइव हो और जिसका यूनियन सैंपल स्पेस हो। तो क्या होगा, इवेंट हम लोग क्या ले लेंगे, इवेंट ई वन ले लेंगे, selecting a bag one, selecting bag one, bag one, E two ले लेंगे, क्या ले लेंगे, सिलेक्टिंग बैग टू, फिर ई थ्री ले लेंगे, ये क्या ले लेंगे, सिलेक्टिंग बैग थ्री। ये तीन इवेंट ले लेंगे। अब इस तीन इवेंट में क्या है, या तो तीनों इवेंट का यूनियन क्या होगा, या फिर बोलो कि PROBABILITY of event E one ये क्या हो जाएगा, PROBABILITY of event E two ये क्या हो जाएगा, PROBABILITY of event E three ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन थ्री हो जाएगा। तीनों की PROBABILITY वन अपॉन थ्री होगी और तीनों की PROBABILITY ऐड करोगे तो किसके इक्वल हो जाएगा, वन के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। और जब हमने बैग वन सेलेक्ट कर लिया तो बैग टू सेलेक्ट करने का कोई मतलब ही नहीं बनता, इसका मतलब तीनों का इंटरसेक्शन क्या हो जाएगा, तीनों का इंटरसेक्शन नल होगा। Event E one E two का भी intersection null, E one E three का भी नल, ई टू ई थ्री का भी नल, इकट्ठे सबका भी नल। इसका मतलब कि event E one E two E three mutually exclusive events है। और जो सिलेक्टिंग अ गोल्ड कॉइन वो इवेंट ई वन के साथ भी हो रहा है, इवेंट ई टू के साथ भी, इवेंट ई थ्री के साथ भी। अब कोई बच्चा बोलेगा कि इवेंट ई टू के साथ कैसे हो सकता है, इवेंट बॉक्स टू में तो दोनों में सिल्वर कॉइन है, तो कोई बात नहीं है, अगर एक गोल्ड कॉइन निकल गया तो बॉक्स टू से निकलने की PROBABILITY जीरो हो जाएगी। अब देखो क्या बोला जा रहा है, let event E one E two E three, event E one E two and E three be the events of the boxes one two and three are chosen respectively. तो हमने क्या मान लिया, event E one E two three को मान लिया, इवेंट ई वन मान लिया कि बॉक्स वन चूज किया, इवेंट ई टू मान लिया कि बॉक्स टू चूज किया, इवेंट ई थ्री मान लिया कि बॉक्स थ्री चूज किया। ये जो event E one E two E three है ना, यही हमारा पार्टीशन है सैंपल स्पेस का। अब event E one E two E three इन तीनों का PROBABILITY क्या हो जाएगा, वन अपॉन थ्री, तीन बॉक्स है, ठीक है, एक बॉक्स के निकलने की PROBABILITY क्या हो जाएगी, वन अपॉन थ्री, ठीक है। ऑल्सो लेट ए, एक इवेंट ए माना, be the event that the coin drawn is of gold, coin जो निकला वो गोल्ड मिला है। अब हमें क्या चाहिए, अब हमें क्या चाहिए कि अगर यहाँ पे लिखता हूँ, अब हमें ये चाहिए कि अगर गोल्ड कॉइन निकला है तो वो फर्स्ट बैग से निकला, इसकी क्या PROBABILITY है, ये हमें चाहिए। इसको पहले मैं लिख लेता हूँ, ये कैसे लिखेंगे, PROBABILITY of E one इंटू इसको उलट देंगे, इसको पलट देंगे तो क्या हो जाएगा, A upon probability of E one upon नीचे क्या होगा, थ्योरम ऑफ टोटल प्रोबेबिलिटी, तो वो कैसे लिखेंगे, probability of E one into जब ई वन हो गया तो ए की probability plus probability of E two, और जब ई टू हो गया तो फिर ए की प्रोबेबिलिटी प्लस क्या होगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ ई थ्री, और जब ई थ्री हो गया तो फिर ए की प्रोबेबिलिटी, यही है ना। इसको तुम ऐसे भी लिख सकते हो, probability of E one into जब ई वन हो गया तो ए की प्रोबेबिलिटी प्लस यहाँ पे क्या लिख सकते हो, sigma I is equals to one to N probability of, sorry N नहीं, one two three probability of E I, और जब ई आई हो गया तो ए की प्रोबेबिलिटी, और यहाँ पे आई कहाँ से कहाँ तक वेरी कर रहा है ये तो बता ही दिया कि वन से लेके थ्री तक वेरी कर रहा है, ठीक है। ये हमें चाहिए। ऐसे लिखने से क्या पता चल गया, ऐसे लिखने से हमें ये पता चल गया कि हमें किसकी वैल्यू चाहिए, ई वन की प्रोबेबिलिटी चाहिए, जब ई वन हो गया तो फिर ए की प्रोबेबिलिटी चाहिए, तो ये हमें मिल गया। फिर हमें किसकी प्रोबेबिलिटी चाहिए, ई टू की प्रोबेबिलिटी चाहिए, और जब ई टू हो गया तो फिर ए की प्रोबेबिलिटी चाहिए, फिर ई थ्री की, ई थ्री की प्रोबेबिलिटी चाहिए, जब ई थ्री हो गया तो फिर ए की प्रोबेबिलिटी चाहिए, ये हमें पता चल गया, ठीक है ना। अब यहाँ पे इन सब का जो हमें चाहिए जो वो निकाल लेंगे। ये E one E two E three की प्रोबेबिलिटी वन अपॉन थ्री। अब क्या है, जब ई वन हो गया तो ए की प्रोबेबिलिटी, इसका क्या मतलब है कि जब हमने फर्स्ट बैग सेलेक्ट कर लिया तो गोल्ड बैग निकलने की प्रोबेबिलिटी क्या वन है, हंड्रेड परसेंट है, बिकॉज अगर हमने फर्स्ट बैग सेलेक्ट कर लिया तो एक गोल्ड निकलने की प्रोबेबिलिटी तो हंड्रेड परसेंट है, कंफर्म है, बिकॉज दोनों गोल्ड कॉइन है। ऐसे भी बोल सकते हो टू बाई टू है, ठीक है, दोनों गोल्ड कॉइन है, टोटल कितने कॉइन है टू, तो टू बाई टू वन हो गया। अब जब हमने ई टू बैग सेलेक्ट कर लिया, मतलब सेकेंड बैग सेलेक्ट कर लिया, तो फिर एक गोल्ड कॉइन निकलने की प्रोबेबिलिटी जीरो, बिकॉज दोनों सिल्वर कॉइन है। और जब हमने ई थ्री बैग सेलेक्ट कर लिया, ई थ्री बैग बोल रहा हूँ यार, जब हमने थर्ड बैग सेलेक्ट कर लिया, ई थ्री हमारा क्या है, ई थ्री तो इवेंट है ना, सिलेक्टिंग थर्ड बैग, तो जब हमने थर्ड बैग सेलेक्ट कर लिया तो फिर एक गोल्ड कॉइन निकलने की प्रोबेबिलिटी वन अपॉइंट टू है, क्योंकि थर्ड बैग में एक गोल्ड एक सिल्वर है, ठीक है। बस हो गया, सब कुछ मिल गया, ये मिल गया ना सब कुछ, बस वैल्यू प्लग करो आंसर आ जाएगा। यही मैंने लिखा है, ये बेस थ्योरम है, यही है ना बेस थ्योरम, यही मैंने लिखा है। इसमें बस तुम्हें कुछ नहीं करना है, वैल्यू प्लग करना है। क्या करना है इसमें, वैल्यू प्लग करना है, वैल्यू प्लग करोगे आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। अब आ जाओ बच्चों एग्जाम्पल नंबर एटीन में।
इसमें क्या बोल रहा है देखो ध्यान से, बस हो गया। एक एग्जाम्पल 18 है, एक 19 है और एक 20 है, तीन एग्जाम्पल है और अच्छा 21 भी है। और उसके बाद हमारा ये वाला ख़त्म। फिर हम लोग आएंगे रैंडम वेरिएबल पे, random variable and its probability distribution, ये लास्ट हमारा टॉपिक है। उसके बाद ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा टाइम तो लग रहा है बट थोड़ा डिटेल से भी हम लोग पढ़ रहे हैं। एग्जाम्पल नंबर 18 पे आ जाओ। एग्जाम्पल नंबर 18 में क्या बोल रहा है, इसको थोड़ा ध्यान से सुनना। Suppose that the reliability of a HIV test is specified as follows. HIV test का की जो रिलायबिलिटी है वो कैसे स्पेसिफाई किया गया, उसको सु-, इस क्वेश्चन को दिन-, सुनना ध्यान से। Of the people having HIV, जिस पीपुल को एक्चुअल में एचआईवी है, ठीक है, 90% of the test detect the disease but 10% go undetected. मतलब कि अगर 100 बंदे को एचआईवी है तो अगर उसका टेस्ट एचआईवी का टेस्ट किया जाएगा तो 90% को तो डिटेक्ट हो जाएगा कि हाँ भाई तुम्हें एचआईवी है, बट 10% ऐसे लोग होंगे जिनको एक्चुअल में एचआईवी है बट उनका एचआईवी डिटेक्ट नहीं होगा, अनडिटेक्टेड हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, of people free from HIV, जिनको एचआईवी नहीं है, 99% of the test are just HIV negative but 1% are diagnosed as HIV showing HIV positive. इसका मतलब क्या है कि अगर 100 बंदे ऐसे हैं जिनको एचआईवी नहीं है और उनका टेस्ट कराया जाए, एचआईवी का टेस्ट कराया जाए, तो होगा क्या कि 99% को तो डिटेक्ट हो जाए कि भाई तुम्हें नहीं एचआईवी है, ठीक है, बट 1%, एक ऐसा स्टू-, मिलेगा, बंदा मिलेगा जिसको एक्चुअल में एचआईवी नहीं है बट उसे टेस्ट में क्या हो जाएगा, बोल दिया जाएगा कि तुम्हें एचआईवी है। ठीक है, from a large population of which only 0.1% having HIV, large population में क्या सिर्फ 0.1% को एचआईवी है। One person is selected at random, एक पर्सन को रैंडमली सिलेक्ट किया गया, ठीक है, पॉपुलेशन में से, उसका एचआईवी टेस्ट कराया गया। And the pathologist reports him और हर एज एचआईवी पॉजिटिव, और पैथोलॉजिस्ट ने क्या बोल दिया कि तुम्हें एचआईवी पॉजिटिव है। अब बोल रहा what is the probability that the person actually having HIV. अब ये बताओ कि उस, अब यहाँ पे तो दो बात हो रहा है ना, जिसको है एचआईवी उसका भी टेस्ट क्या हो रहा है, डिटेक्ट नहीं हो पा रहा है कि उसे एचआईवी नहीं है, जिसको नहीं उसका भी डिटेक्ट हो पा रहा है। तो अगर किसी एक पर्सन को मैंने सिलेक्ट किया और उसका एचआईवी टेस्ट करवाया, अब उसको मिल गया एचआईवी पॉजिटिव, तो मैं पूछ रहा हूं कि ये बताओ कि एक्चुअल में उसे एचआईवी पॉजिटिव है, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है। ये भी तो हो सकता है कि वो एचआईवी निगेटिव हो बट उसे बोल दिया गया एचआईवी पॉजिटिव, ठीक है, ये भी हो सकता है कि वो एचआईवी पॉजिटिव हो, उसे बोल दिया गया एचआईवी पॉजिटिव। तो बताओ कि वो एक्चुअल में उसको एचआईवी पॉजिटिव है, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है। तो इसको अभी हम लोग देखेंगे, ध्यान से इस क्वेश्चन को सुनना।
मेरे बात को ना ध्यान से सुनो। सबसे पहले ये हमारा बेस थ्योरम पे है। क्यों इसकी, क्यों? बिकॉज इसमें क्या हमें रिवर्स प्रोबेबिलिटी पूछ रहा है। बोल रहा है कि हमने एक पर्सन को सिलेक्ट किया, उसका एच आई वी टेस्ट कराया, उसे एच आई वी पॉजिटिव मिल गया, तो बताओ कि वो उसे एक्चुअल में एच आई वी है, इसकी क्या पॉसिबिलिटी है। तो ये रिवर्स पूछ रहा है, इसका मतलब ये क्या हमारा बेस थ्योरम पे होगा। तो सबसे पहले हम बेस थ्योरम में करते क्या, जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो पार्टीशन ऑफ सैंपल स्पेस है ना, वो खोजते हैं, वो इवेंट खोजते हैं जो सैंपल स्पेस को ओ, क्या कर रहा है, उस सैंपल स्पेस का पार्टीशन कर रहा है। तो यहाँ पे ऑब्वियस ही बात है कि जो इवेंट हमारा होगा, जो सैंपल स्पेस का पार्टीशन करेगा, वो क्या होगा, वो होगा एच आई वी पॉजिटिव और एच आई वी निगेटिव। ठीक है, हमने क्या करना है कि एच आई वी पॉजिटिव मान लेना है कि पर्सन हैविंग एच आई वी पॉजिटिव और person having, person does not have H I V positive, मतलब जो उस पर्सन को एच आई वी पॉजिटिव है नहीं है, ये हमारा सैंपल स्पेस का पार्टीशन होगा। दो ही केस हो सकता है ना, या तो किसी पर्सन को एच आई वी पॉजिटिव हो या ना हो, इन दोनों में कोई इंटरसेक्शन भी नहीं है और इन दोनों का यूनियन सैंपल स्पेस भी है। तो हमने ई इवेंट मान लिया, denote the event that the person selected is actually having H I V, H I V. Event मान लिया कि जिस पर्सन को हमने सेलेक्ट किया वो उसको एक्चुअल में एच आई वी है। ए इवेंट मान लिया be the event that the person H I V test is diagnosed as H I V positive. Event हमने मान लिया कि जिस पर्सन का हमने डायग्नोज किया ना एच आई वी का, उसे क्या है एच आई वी पॉजिटिव, जिसको हमने डायग्नोज किया है वो इवेंट हमने ए मान लिया। ठीक है, जिसको डायग्नोज कर दिया गया है कि उसको एच आई वी पॉजिटिव है। अब हमें क्या चाहिए कि डायग्नोज कर दिया गया है एच आई वी पॉजिटिव, डायग्नोज कर दिया गया एच आई वी पॉजिटिव, अब उसे एक्चुअल में एच आई वी पॉजिटिव है ये हमें चाहिए, मतलब probability of E given A has already been occurred. समझ में आ रही है मेरी बात, क्या बोल रहा हूँ? हमने इवेंट बनाना सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें। सबसे पहले इवेंट तुम क्या खोजो, सबसे पहले इवेंट खोजो कि जो हमारा सैंपल स्पेस का जो पार्टीशन करेगा वो इवेंट खोजो। तो वो इवेंट क्या होगा, एच आई वी, इधर एच आई वी पॉजिटिव पर्सन, इधर हैविंग एच आई वी पॉजिटिव और नॉट एच आई वी पॉजिटिव, यही होगा ना। तो इवेंट हमने क्या मान लिया, denote the event at the person selected is actual having H I V. ठीक है, तो नॉट एच आई वी कैसे मिलेगा, वन में से जिसको एच आई वी उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, उसकी प्रोबेबिलिटी तो वो पर्सन आ जाएंगे, उनकी उन पर्सन की प्रोबेबिलिटी आ जाएगी जिसको एच आई वी पॉजिटिव नहीं है, जो एच आई वी निगेटिव है। ए मान लिया गया हमने, किसे इवेंट ए माना, उसे माना जिसको टेस्ट तो कर दिया गया, टेस्ट डायग्नोज कर दिया गया एच आई वी पॉजिटिव। अब हमें क्या है, ये चाहिए प्रोबेबिलिटी, मतलब कि डायग्नोज कर दिया गया एच आई वी पॉजिटिव, अब उसे एक्चुअल में एच आई वी पॉजिटिव है, ये हमें प्रोबेबिलिटी चाहिए। तो ई इवेंट हमारा क्या मिल जाएगा, इवेंट की प्रोबेबिलिटी क्या है, 0.1%, देख लो यही है ना इवेंट की प्रोबेबिलिटी 0.1% बोल रहा है ना, from a large population of which only 0.1% have H I V. तो इवेंट और ई कंप्लीमेंट ये दोनों क्या बन जाएगा, सैंपल स्पेस का पार्टीशन कर दिया। Clearly E and E complement is the partition of the sample space of all the people in the population. Population मतलब पॉपुलेशन में जितने पीपल हैं वो हमारा तो सैंपल स्पेस बन गया। उसमें ई और ई कंप्लीट, ए, ई और ई कंप्लीमेंट क्या कर दिया, सैंपल स्पेस का पार्टीशन कर दिया। कैसे पार्टीशन किया कि दोनों म्यूचुअल एक्सक्लूसिव भी है, एग्जॉस्टिव भी है और दोनों की प्रोबेबिलिटी नॉन जीरो भी है। तो बताओ ई इवेंट की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, गिवन है 0.1%, ये गिवन है तो हमने इसको बोल दिया 0.1%, तो 0.1 लिखा, परसेंट की जगह वन अपॉन हंड्रेड डाला तो ये क्या मिल गया 0.001। अब प्रोबेबिलिटी ऑफ ई कंप्लीमेंट क्या हो जाएगा, सिंपल है, 1 में से हमें प्रोबेबिलिटी ऑफ ई हटा देना है तो ये क्या आ जाएगा 0.99। अब मैंने क्या बोला कि हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए, देखो ध्यान से, हमें चाहिए कि पीपल जिसको डायग्नोज कर दिया गया एच आई वी पॉजिटिव उसे एक्चुअल में एच आई वी पॉजिटिव है, ये इवेंट चाहिए। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, पहले प्रोबेबिलिटी ऑफ ई मतलब probability of H I V positive person वो लिखेंगे, इनटू जिसको प्रोबेबिलिटी ऑफ ई उलट देंगे ना, A given E has already been occurred, ये कौन सी प्रोबेबिलिटी है जिसको एक्चुअल में एच आई वी है, इसकी बात मैं कर रहा हूँ, ध्यान से सुनो, ये कौन सी प्रोबेबिलिटी है, मतलब probability of A given E has already been occurred, ये उन पर्सन्स की प्रोबेबिलिटी है जिन्हें एक्चुअल में एच आई वी पॉजिटिव है और उन्हें डायग्नोज भी किया गया एच आई वी पॉजिटिव, वो गिवन है, कितना है 90%, ये गिवन है देखो 90%, ये बोल रहा है ना 90% of the test detect the H I V positive, ये डिटेक्ट द डिजीज, मतलब कि जिस पर्सन को एक्चुअल में एच आई वी पॉजिटिव है उसे डायग्नोज भी किया गया एच आई वी पॉजिटिव, वो ये प्रोबेबिलिटी है। ठीक है, ये प्रोबेबिलिटी किसकी है, पीपल हैविंग एच आई वी positive. ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। ऐसे करने से क्या पता चल जाता है कि हमें पता चल जाता है कि हमें किस किस एलिमेंट की, ये किस किस इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालनी है। उसके बाद क्या लिखेंगे, फिर यही चीज़ प्रोबेबिलिटी ऑफ ई, और जब ई हो गया तो फिर ए की probability plus probability of E complement, और जब ई कंप्लीमेंट हो गया तो ए की प्रोबेबिलिटी। तो ये तो हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, ये और ये तो निकाल चुके हैं। अब ये क्या है, people not having H I V positive, जिसको एच आई वी पॉजिटिव नहीं है, ये भी निकाल चुके हैं। ये हमारा people not having H I V positive, ये क्या है, ये क्या है? ये उस पीपल की PROBABILITY है जिसे एच आई वी पॉजिटिव तो नहीं है। ई कंप्लीमेंट क्या है? People not having H I V positive, but उसे डायग्नोस्ड कर दिया गया है कि तुम्हें एच आई वी पॉजिटिव है। ऐसे कितने हैं भाई? वन परसेंट है, वन ही परसेंट है ना, यही है ना वन परसेंट जो एच आई वी निगेटिव है बट उन्हें डायग्नोज कर दिया गया एच आई वी पॉजिटिव। तो बस सब तो मिल ही गया हमें। ये क्या है? PROBABILITY of A given E has already been occurred. ये क्या है? PROBABILITY किसका? Person tested H I V positive given that he और she is actually having H I V positive. उसको एक्चुअल में एच आई वी पॉजिटिव है बट उसे और उसे डायग्नोज भी कर दिया गया कि तुम्हें एच आई वी पॉजिटिव है, ठीक है। वो क्या हमारा ज़ीरो पॉइंट नाइन परसेंट क्वेश्चन में गिवन है। ये क्या है? PROBABILITY of A given E complement has already been occurred. इसका मतलब कि person tested as H I V positive given that he और she is actually not having H I V positive. मतलब उस पर, ये किसकी PROBABILITY है जिसे एच आई वी नहीं है, जो एच आई वी निगेटिव है बट उसे डायग्नोज कर दिया गया कि वो एच आई वी पॉजिटिव है। वो क्या हमारा वन परसेंट, इसका मतलब ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, इसको डाल दो यहाँ पे, यहाँ पे इस फॉर्मूले में डाल दो, ये हमारा आ जाएगा PROBABILITY। ये किसकी PROBABILITY आई? जिसे डायग्नोज कर दिया गया कि तुम्हें एच आई वी पॉजिटिव है और उसे एक्चुअल में एच आई वी पॉजिटिव है, ये उसकी PROBABILITY आई। यही तो हमसे पूछ रहा है, यही है। Thus the PROBABILITY that a person selected at random is actually having H I V positive given that he और she is tested H I V positive is zero point zero eight three. मतलब ये किसकी PROBABILITY है? उस पर्सन की PROBABILITY है जिसे एच आई वी पॉजिटिव डायग्नोस्ड किया गया और उसे एक्चुअल में एच आई वी पॉजिटिव है। वो क्या मिल रहा हमें? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट थ्री। तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब आते हैं हम लोग एग्जाम्पल नंबर नाइनटीन में।